सभी समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। आइए, आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। जानते हैं सरकार का नया फरमान क्या है। जी हाँ, जैसे कि मैंने थंबनेल में लगा रखा है दीदी, सरकार का नया फरमान swayam sahayata samuh की दीदियों के कर्ज माफ। ऐसा आप लोग सोच रही हैं कि हमारे कर्ज माफ हो गए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है दीदी। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि सभी दीदियां swayam sahayata samuh की महिला सोच रही हैं कोविड आ जाने के कारण सरकार जो है हमारे कर्ज माफ़ कर देगी और shg बंद हो जाएंगे, swayam sahayata बंद हो जाएंगे। तो ये आपकी गलत फहमी है। आपको आज मैं इसी टॉपिक पर हमारे वीडियो है और आपको अवगत कराना चाहती हूँ कि ऐसा ना सोचें। ये स्वर्ण ग्राम स्वराज योजना नहीं है कि जो दीदियों ने swayam sahayata द्वारा एक समूह बनाया और पैसा पाया और समूह को बंद कर दिया और जांच नहीं हुई। तो इस गलतफहमी में दीदी ना रहें। आप सभी दीदियों से हमारा अनुरोध है कि आप सभी shg को बंद ना करें और समय समय से ऋण मूलधन ब्याज वापसी करें। जी हाँ, जैसा कि मैं हर वीडियो में बताती हूँ दीदी कि आपको पंचसूत्र का पालन करना ही होगा। जी हाँ, समय से बैठक, साप्ताहिक बैठक याद रखें, समय से साप्ताहिक बैठक और साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, यह सब प्रक्रियाएं जो हैं आपको करती रहनी है। आप समूह को बंद करने की ना सोचें। जी हाँ, क्योंकि काफ़ी मुझे कॉल्स आ रहे थे कि दीदी समूह अब बंद हो जाएगा, हमने इतना पैसा लिया है, हमने बीस हज़ार लिया है, तीस हज़ार लिया है, हम लोग नहीं जमा करेंगे, अब तो कर्ज सरकार माफ़ कर देगा। तो ये गलत फहमियाँ दूर करने के लिए ही मेरा ये वीडियो आज बनाया गया है कि दीदी ऐसा ना सोचें, अपने पैर पर कुल्हाड़ी ना मारे, क्योंकि बड़े मशक्क़त के साथ हमने अपना समूह बनाया है, आपने भी बनाया होगा। समूह बनाने के लिए कितना प्रयास किया गया, सारी महिलाओं दीदियों को तैयार किया गया एक समूह बनाने के लिए। फिर सरकार द्वारा आई गई दीदियाँ, बीआरपी दीदी जो है हमारे खाते खुलवाए, सीआरपी दीदी खाते खुलवाए। उसके बाद हमारे खातों में आया स्टार्टअप फंड, जी हाँ, पंद्रह सौ और रजिस्टर फ्री भी दिए गए सरकार की तरफ से। उन्होंने कितनी सहायता की। उसके बाद सरकार द्वारा दिए गए पंद्रह हजार आरएफ धनराशि, जिसको रिवॉल्विंग फंड कहा जाता है, उस पैसे को तो सरकार ले ही नहीं रही है, वो आपके पास रहेगा लेन देन करने के लिए, ना कि लेके बैठने के लिए। तो इस बात पे आप लोग विशेष ध्यान दें। सी I F धनराशि एक लाख दस हज़ार जो आपके समूह में दिया गया है, उसे लेन देन करने के लिए दिया गया है, अपने समूह को बढ़ाने के लिए दिया गया है, उसे आप लोग समय समय पर वापस करें, क्योंकि उस पैसे को ग्राम संगठन में जमा करना होता है। और दीदी ग्राम संगठन में जमा होता है और फिर उसी पैसे को क्लस्टर में जमा किया जाता है। अब कुछ दीदियों का ये भी कहना है, भ्रम है कि हम लोग जो पैसा दे दे रहे हैं और ग्राम संगठन में जमा हो जाएगा, हमें दोबारा पैसा नहीं मिलेगा और मिल नहीं रहा है। तो ये आपकी दीदी गलतफहमी है, पैसा मिलेगा, वह सामान्य ऋण कहा जाता है। सामान्य ऋण के तौर पर दोबारा ऋण मिलता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें, समूह को ना तोड़ें। आप लोग पहले तो सबसे पहले साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इस पंच सूत्रों का पालन shg में करते रहें। अपने समूह को टूटने ना दें। जी हाँ, चाहे लॉकडाउन लग जाए, चाहे कोविड नाइन्टीन आ जाए, आप सभी को यह प्रयास करना है कि समूह को नहीं टूटने देना है। जैसे सब काम हो रहा है उसी प्रकार आपको समूह पर भी ध्यान देना है। ये हमारा एक परिवार है, हम एक दूसरे की सहायता करेंगे और लेंगे भी सहायता। अगर आप समूह को तोड़ देंगे तो आगे चल के होगी फिर परेशानी। पैसे तो सरकार को जमा करने ही होंगे, लेन देन करने ही होंगे। ये योजना है ना कि यह मिशन है, ये योजना नहीं है दीदी कि जो बंद हो जाएगी। जब तक आपकी आजीविका सरकार नहीं बनाएगी तब तक समूह नहीं बंद होगा, समूह चलता रहेगा। तो जैसे मैंने थंबनेल में बताया दीदी कि सरकार का नया फरमान, तो सरकार का नया फरमान swayam sahayata samuh की दीदियों के कर्ज माफ। कर्ज माफ है, कौन से माफ है? मूलधन नहीं माफ है, तीन महीने का ब्याज माफ है जो लॉकडाउन के दौरान 22 मार्च को लगा था। जी हाँ, उसके बाद से सभी दीदियाँ अपने समूह में तीन महीने का ब्याज नहीं लेंगी, लेकिन तीन महीने के बाद सारा ब्याज देना पड़ेगा और मूलधन भी जमा करना होगा, क्योंकि अगर मूलधन दीदी आप जमा नहीं करेंगी तो समूह टूट जाएगा। जब समूह टूटेगा तो ग्राम संगठन टूटेंगे, जब ग्राम संगठन टूटेंगे तो क्लस्टर टूटेगा। तो ऐसा नहीं होना है। तो आप सभी दीदियों से अनुरोध है, जो इस गलत फहमी में जी रही हैं दीदियाँ, कि हम पैसा नहीं जमा करेंगे, सरकार ने माफ़ कर दिया है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सरकार ने आजीविका चलाने के मकसद से पैसा दिया है, तो आप लोग पैसा जमा कीजिए और दूसरी दीदी भी पैसा लें। आपके पास समय से नहीं है वो अलग बात है, लेकिन आपको वापस करना ही होगा।
आप गलतफहमी में ना रहिए। आपको समय समय से ऋण वापसी, मूलधन वापसी, ब्याज सब कुछ जमा करना होगा ग्राम संगठन में। अगर आपके पास सी I F धनराशि है, आपके समूह में सी I F धनराशि का कर्ज है तो आपको ग्राम संगठन में, जी हाँ, आपको ग्राम संगठन में जमा करना ही होगा और समूह जो सदस्य है वो समूह में जमा करना होगा। क्योंकि अगर दीदी आप समय समय से लेन देन करेंगी, कोशिश करके थोड़ा सा प्रयास करते रहिए, मुश्किलों का समय है, कोविड चल ही रहा है, दिक्कतें आ रही हैं, हमें भी पता है, आपको भी पता है, लेकिन आपको समूह को टूटने नहीं देना है। बचत कम से कम करते रहिए और समय से ब्याज वापसी देते रहिए कि आपका समूह भी चले, आपका ग्राम संगठन भी चले और क्लस्टर भी चले। तो आप सभी को, आप सभी दीदियों को हमारा अनुरोध है कि Prerana tv Channel को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि सभी दीदियों की, सभी दीदियों को जागरूक होने की है ज़रूरत। ये समूह हमारा है, ना कि सरकार का। सरकार ने तो अपना काम कर दिया, समूह बनवा दिया, आपको आरएफ दे दिया, स्टार्टअप दे दिया, सीआईएफ धनराशि दे दी। अब हमें ये प्रक्रियाएं हम सभी को करना है। ये समूह हमारा है, जान से प्यारा, इसे नहीं बंद करना है दीदी। आप अगर अटल रहेंगी, हमारा समूह अटल रहेगा तो कहीं कोरोना या लॉकडाउन कुछ कहीं नहीं कर सकता। तो आप सभी दीदियों से अनुरोध है, shg में swayam sahayata samuh में समय समय से मूलधन, ब्याज और बचत जमा करती रहिए। कम से कम आप लोग बैठक जरूर करिए, क्योंकि अगर बैठक नहीं करेंगी तो आपको एक दूसरे के बारे में पता नहीं चलेगा, चर्चाएं नहीं होंगी, मुख्य चर्चा नहीं होंगे, तो समूह बिगड़ने की संभावना है। तो कम से कम दीदी समूह की बैठकें करिए और बचत करिए, एक दूसरे से चर्चा करिए, मुख्य चर्चा करिए, रजिस्टर को मेंटेनेंस रखिए। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कर दें और इस धोखे में ना रहे कि सरकार आपके सीआईएफ धनराशि को माफ़ कर देगी। ये पैसा आपको रिटर्न करना ही होगा ग्राम संगठन में। सदस्य करेगी समूह में, समूह करेगा ग्राम संगठन में, ग्राम संगठन जमा करेगा क्लस्टर में। आपको पैसा जमा ही करना होगा। पहले समूह में क्या होता था कि दो परसेंट लगते थे, लेकिन लॉकडाउन और कोविड आ जाने के बाद से एक परसेंट हो गया है। जी हाँ, सदस्य एक परसेंट से समूह में वापस करेंगी और समूह पचहत्तर पैसे से ग्राम संगठन में जमा करेगा और ग्राम संगठन पचास पैसे से क्लस्टर में जमा करेगा। तो इस प्रकार प्रक्रिया चलती रहेंगी। दीदी आप परेशान ना हो, आपको सामान ऋण भी मिलेगा, लेकिन कब? जब आप समय समय से वापसी करेंगी। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। Subscribe my channel.